आज की हमारी रेसिपी है इंदौर के बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटे से पोहे की recipe. Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम जो पोहे बनाएंगे वो कच्ची केरी के साथ बनाएंगे। बहुत ही डिफरेंट टेस्ट के साथ पोहे बनेंगे। वैसे तो पोहे सबके घरों में अलग-अलग तरीके से बनते हैं, लेकिन अगर आप इस टेस्ट को एंजॉय करेंगे कच्ची केरी वाले पोहे को तो बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे, क्योंकि अभी समर के सीजन में कच्ची केरी मिलती है तो आप आसानी से इसे बना सकते हैं। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। तो बनाना शुरू करते हैं हम अपने बहुत ही अमेजिंग टेस्ट वाले पोहे, जो है कच्ची केरी वाले पोहे। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक बाउल पोहे का लूँगी। आप जितने चाहे उतने पोहे बना सकते हैं। मैंने एक बाउल लिया है। इसको अच्छे से साफ़ करके और इसको तीन चार पानी से हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और फिर इनको हम एक छन्नी के ऊपर डाल देंगे, जिससे इनका सारा पानी अच्छे से अलग हो जाएगा और दस मिनट में ये अच्छे से फूल के बन के तैयार हो जाएंगे। अब हमने गैस के ऊपर एक पैन रखा है और उसमें हरी मटर के दाने डाल दिए और इनको अच्छे से हम बॉईल कर लेते हैं। फिर हम पैन रखेंगे और उसमें एक चम्मच तेल डाल के मूंगफली के दाने को रोस्ट करेंगे। तो हल्का सा रोस्ट करना है हमको और इन दोनों चीज़ों को हम अलग कर देते हैं। उसके बाद फिर से हम पैन रखेंगे और इसके अंदर एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल का डालेंगे। आप जैसे चाहे वैसे कुकिंग ऑयल में इसको बना सकते हैं। मैं मूंगफली के तेल में पोहे बना रही हूँ। इसमें एक चम्मच डाला है और अब एक ही चम्मच हम इसके अंदर राई के दाने डालेंगे। राई जब अच्छे से तड़क जाएगी तो इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे हम। ये मैंने तीन से चार हरी मिर्ची को बारीक काट लिया था और एक बड़े आलू को मैंने छोटे-छोटे पीस कर लिए इसके और ये डाल दिया है। और एक ही बड़ा प्याज लिया था मैंने, उसको भी मैंने छोटे-छोटे पीस कर लिए थे, ये भी हम इसके साथ ही डाल देंगे और इनको हम अच्छे से पका लेंगे। तो धीमी आंच के ऊपर हम लगातार चलाते हुए हम अच्छे से फ्राई करेंगे इनको। और जब ये हल्का सा फ्राई होने लग जाएगा तो इसके अंदर हम मीठे नीम के आठ से दस पत्ते डालेंगे। इससे इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा पोहे के अंदर। और इसको ढक देंगे हम दो मिनट के लिए और फिर से इसको चलाएंगे। जब तक हमारे आलू और प्याज होते हैं तब तक हम इस पोहे को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पहले। और फिर इसके अंदर एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और हल्दी पाउडर को हम नीचे ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आलू और प्याज बहुत ही अच्छे से बन चुके हैं हमारे, देखिए आप। तो इसके अंदर हम नमक डाल देते हैं। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच नमक डाला इसमें और नमक को मिला लेते हैं हम।
और अब डालेंगे हम इसके अंदर बारीक कटी हुई एक बड़ा चम्मच केरी। छोटे छोटे पीस कर लिए मैंने और एक बड़ा चम्मच केरी का लिया है और उसमें बारीक काट के और इसमें डाल दिया। इसको हल्का सा हम पकाएँगे और फिर हम ये पोहे जो हल्दी मिला के रखे थे हमने वो मिला देते हैं इसमें। केरी को हमको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस एक मिनट ऐसे ही चलाना है तेल के अंदर। और ये हरी मटर के दाने को जो हमने बॉईल करके रखा था वो भी इसमें मिला देते हैं अब। मटर को हम अगर बॉईल करके डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस। दो छोटी चम्मच नींबू का रस डाला है और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तो इनको दो मिनट के लिए हम ढक देंगे और दो मिनट के बाद फिर हम इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद में इसमें हरा धनिया मिला देंगे। तो सर्व करने के लिए तैयार हो गए हमारे चटपटे से इंदौर के स्वादिष्ट पोहे। बहुत टेस्टी लगते हैं, एकदम अलग सा टेस्ट है इसका। और बीच बीच में जब कच्ची केरी के वो टुकड़े आते हैं खाने में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप इसे। तो सारे पोहे को हम प्लेट के अंदर ले लेते हैं। रेसिपी अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइएगा कि कैसी लगी आपको रेसिपी। तो मूंगफली के दाने को हम ऊपर से डाल देते हैं और फिर जो कच्ची केरी के हम थोड़े से पीसेस और डालेंगे इसके ऊपर। और सबसे लास्ट में जब हम खाने लग जाएँगे तब इसके ऊपर नमकीन डालेंगे। नमकीन डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसका। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? इंदौर के स्वादिष्ट चटपटे से पोहे की रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और इसे मैंने थोड़ा सा डिफरेंट टेस्ट देने के लिए कच्ची केरी मिलाई है इसके अंदर। तो एक बार तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप, आपको सबको बहुत पसंद आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.